Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट के second round का शेड्यूल पोस्टपोन्ड होने के बाद अभी नया शेड्यूल जारी हो चुका है। इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि कौन सी डेट को क्या इवेंट है, क्या शेड्यूल है नया। हमने आपको पहले बता दिया था कि जो शेड्यूल जारी हुआ था पहले ये पोस्टपोन्ड होगा और वो पोस्टपोन्ड हो गया था। कारण यह है कि एमसीसी के second round की ज्वाइनिंग के बाद ही स्टेट अपना second round का रिजल्ट पब्लिश कर सकते हैं या second round की counseling कंडक्ट करवा सकते हैं, वो registration करवा सकते हैं, चॉइस फिलिंग करवा सकते हैं, लेकिन उसका रिजल्ट ऑल इंडिया की ज्वाइनिंग खत्म होने के बाद ही रिजल्ट आउट किया जाता है, क्योंकि जो कैंडिडेट्स ऑल इंडिया के second round में ज्वाइन हो जाएंगे वो स्टेट की second round counseling में एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो इस कारण से सभी स्टेट्स के जो शेड्यूल हैं वो अभी रिवाइज्ड हुए हैं। तो राजस्थान का हम रिवाइज्ड शेड्यूल देख लेते हैं एक बार, उसके बाद में चर्चा करेंगे कि राजस्थान स्टेट कैंडिडेट्स को ऑल इंडिया में जो seat मिली है जिन कैंडिडेट्स को वो ऑल इंडिया से लेना चाहिए या राजस्थान के लिए वेट करना चाहिए, इसके बारे में हम लास्ट में बात करेंगे। तो सबसे पहले एक बार शेड्यूल देख लेते हैं। तो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पब्लिश हो जाएगी सेवनटीन्थ नवंबर बाईस को। इसके बाद seat मैट्रिक्स पब्लिश होगी नाइनटीन नवंबर बाईस को। ये इसलिए पब्लिश होगी नाइनटीन नवंबर बाईस को, यानी कि जिन कैंडिडेट्स को राजस्थान में first round में seat ज्वाइन कर ली और उनको seat छोड़ना है, वो ऑल इंडिया में जाना चाहते हैं, तो अठारह नवंबर बाईस तक वो seat छोड़ सकते हैं और वो ऑल इंडिया में ज्वाइन कर सकते हैं। तो उनके seat छोड़ने के बाद उन्नीस नवंबर बाईस को ये seat मैट्रिक्स पब्लिश होगी। उसके बाद में इसके बाद में registration जो fees है वो पाँच हज़ार रुपये रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए है, ten thousand U R E W S category के लिए है और private की कंडीशन में वन लाख है। वो आप अपने मेरिट पॉइंट तक, जो second round में उनका मेरिट पॉइंट आएगा तब तक डिपॉजिट कर सकते हैं। वो ये registration का पार्ट है ये। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, जिनका होता है डिफेंस का होता है, ये पैरामिलिट्री का होता है, पैरामिलिट्री फोर्सेज जिसमें B S F C R P F आती हैं उनका होता है, एन आर आई कैंडिडेट्स का होता है। तो ये जयपुर होता है, ये बाईस नवंबर बाईस को होगा। इसके बाद में अगर हम बात करें आगे, इसमें पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट का भी बाईस नवंबर बाईस को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा इसमें। इसके बाद में seat अलॉटमेंट होगा तेईस नवंबर बाईस से लेकर के अट्ठाईस नवंबर बाईस तक, जो इंपॉर्टेंट है। यही राजस्थान का seat अलॉटमेंट ऑफलाइन होता है और ये Subhash Nagar R U H S dental में होता है। तो हर एक कैंडिडेट्स को जो seat लेना चाहते हैं उनको वहां प्रेजेंट होना होगा।
ऐसे कैंडिडेट जो अपग्रेड नहीं करना चाहते हैं उनको वहां प्रेजेंट होने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने कॉलेज में जाकर के admission लेकर के आगे अपनी स्टडी कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन जिन कैंडिडेट्स को अपग्रेड लेना है वो कैंडिडेट उनको प्रेजेंट होना जरूरी है, और जिनको अभी तक seat अलॉटमेंट नहीं हुआ है वो तो प्रेजेंट रहेंगे ही वहां, तो वहां ये आपको प्रेजेंट रहना है। इसके बाद में एस एम एस में ज्वाइनिंग होगी, यहाँ से आपको seat अलॉट हो जाएगी आर यू एच एस से, और फिर कॉलेज की जो ज्वाइनिंग है वो एस एम एस में होगी, वो चौबीस नवंबर से लेके तीस नवंबर तक होगी, और उसके बाद में आपको कॉलेज में रिपोर्ट करना है। जो बॉन्ड वगैरह की फॉर्मेलिटीज है, डॉक्यूमेंट्स है, fees डिपॉजिट है, वो सारी की सारी एस एम एस में होगी, और एस एम एस में रिपोर्ट करने के बाद में आपको कॉलेज में रिपोर्ट करके कंटिन्यू स्टडी करनी है। अब इसमें नोट्स जो दे रखे हैं वो यही है कि आप अठारह नवंबर बाईस तक आप seat रिजाइन कर सकते हैं first round की, और इसके बाद में इसमें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको राउंड टू में वहाँ ही सबमिट करने हैं। जिन कैंडिडेट्स ने admission ले ली ले लिया है और उनके पास रिसिप्ट है वो अपने रिसिप्ट प्रोड्यूस कर सकते हैं, और जिनने जिनको अलॉटमेंट नहीं हुआ है उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स राउंड टू में R U H S dental में ही डिपॉजिट होंगे, बाकी फॉर्मेलिटीज एस एम एस में जाकर के करनी है। तो ये अठारह नवंबर बाईस को ऐसे कैंडिडेट जिनको first round में seat अलॉट हो गई है और ऑल इंडिया में भी उनको seat मिली है, राजस्थान की seat छोड़ना चाहते हैं तो अठारह नवंबर बाईस शाम चार बजे तक वो seat छोड़ सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट्स को ऑल इंडिया में seat मिल गई है, मेरा सजेशन उनके लिए यही है कि वो ऑल इंडिया की seat ज्वाइन कर लें, क्योंकि राजस्थान में ऐसा होता है है कि राजस्थान की जो मेरिट है वो second round में भी काफ़ी हाई रहती है ऑल इंडिया के second round की बजाय। तो इसमें जिन कैंडिडेट्स को seat मिल गई है तो उनको ऑल इंडिया से seat ज्वाइन कर लेनी चाहिए। ये जानकारी थी राजस्थान के शेड्यूल के बारे में, seat ज्वाइनिंग के बारे में, और जो क्या रूल्स हैं इनके उनके बारे में भी मैंने आपको बता दिया है। आ, मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।